ये एक गौभक्त किसान है। अपनी गाय को दिन भर चराने के बाद में इसने गाय को अब खूंटे के ऊपर लाके बांध दिया है और ये गाय के नज़दीक आग जला रहा है। तो दोस्तों, एक गौ भक्त गाय के पास आग जला रहा है, इससे गाय को नुकसान भी तो पहुंच सकता है। चलो, आग यदि थोड़ी दूर है, गाय को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, लेकिन इस धुआं ने, आग से जो धुआं निकल रही है, ये देखिए आपको भी नजर आ रही है कि ये गाय को कितना परेशान कर रही होगी। साथ ही इस तरह से आग जलाना पर्यावरण के लिए भी खतरा है। बावजूद इतना होने के बावजूद इस किसान ने यहां पर अपनी गाय के पास आग जलाई है। दोस्तों, ये आग गाय को नुकसान भी पहुंचा सकती है, इसकी चिंगारी उछल के गाय के ऊपर गिर सकती है, उससे गाय जल सकती है, या मान लीजिए गाय का भी बछड़ा दौड़ते हुए आया, आग की लपट उसको भी लग सकती थी। तो इस किसान ने इतना होने के बावजूद, चूंकि ये गौभक्त है तो यह तो नहीं कि ये गाय को कोई तकलीफ देने के लिए इसने ये आग जलाई होगी, फिर ये इसने आग क्यों जलाई? ये देखिए, ये आग भी इसने दूध निकालने से पहले जलाई है। अब ये किसान गाय का दूध निकालेगा, ये देखिए बछड़े को उसने अब साइड में कर दिया है और अब ये दूध निकालेगा। तो ये समझ नहीं आ रहा कि ये दूध निकालने से पहले ही इसने आग क्यों जलाई और ये धुआं क्यों किया। ये देखिए, ये काफी धुआं है जो ये देखिए गाय के चारों तरफ फैल रहा है और आपको साफ नजर आ रहा होगा, ज्यादा दूर भी अब ये दूध निकालने के लिए बैठा है। तो ऐसा क्या कारण है कि दूध निकालने से पहले इस गौ भक्त ने गाय के पास में आग जलाई और धुआं किया? क्योंकि ये गाय को नुकसान भी पहुंचा सकती है, आग भी नुकसान पहुंचा सकती है, धुआं से गाय बिदक भी सकती है। ये देखिए, अभी हमने दूसरे एंगल से ये फोटोग्राफी की है, पास में ही है। इतना तो तय है कि इस गौ भक्त ने जो आग चलाई है वो गाय के किसी फायदे के लिए चलाई है। तो दोस्तों, ऐसा क्या फायदा हो सकता है कि दूध निकालते वक्त किसान ने आग जलाई है और धुआं किया है? तो चलिए हम बताते हैं कि इसका राज क्या है। दरअसल बारिश के दिनों में गायों के पास में मक्खियां, मच्छर बहुत हो जाते हैं और वो पूरी रात इनको ना तो बैठने देते, और अभी ये यदि यह मक्खियां बैठ जाए तो ये गाय उछल भी जाएगी मक्खी भगाने के चक्कर में, खुजली के चक्कर में, और ये इसको तकलीफ होगी। इसलिए इस गौ भक्त ने दूध निकालने से पहले और खूंटे पे जब बांधा है तो उससे पहले यहाँ पे आग जलाई, धुआं किया ताकि मक्खियां और मच्छर भाग जाए और ये गाय रात भर यहाँ पर आराम से चैन से बैठ सके। तो देखा दोस्तों, इस गौ भक्त ने गाय के पास जो आग जलाई है वो गाय के भले के लिए है, गाय को नुकसान पहुंचाने के पहुंचाने के लिए नहीं।
ये देखिए धुआं हो रही है और गाय की मक्खियां उड़ चुकी है। दोस्तों, हम एक नई जानकारी के साथ फिर अगले वीडियो में हाजिर होंगे। यदि आपको हमारी जानकारियां पसंद आती है तो हमारे YouTube channel को अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि समय-समय पर आपको हमारी तरफ से दी जाने वाली नई जानकारियों की वीडियो की सूचनाएं मिलती रहें। धन्यवाद।